हम थर्ड येर का, ये लेक्चर नंबर टू है, जो हम अदिटर सर्टिफिकेट और रिपोर्ट की डिसकॉस्चन कर रहे थे देखो, अभी आडिट के रिपोर्ट के क्या-kya प्रकार होती, वो डिसकॉस हुआ था, डिस्कलेमर बग़रा डिसकॉस हुआ था, याद है अच्चे से डिस्कलेमर क्या होता है, कॉलीफाईड नहीं हुआ था, ये भी नहीं हुआ था contents तो मैंने करा दिये थे इस पे notes ही नहीं है इसको लग रहा है मुझे lecture इसी lecture में मैं include कर दूँगी तुम लोग notes में लिख ले ना देखो सबसे पहले हम बात करते हैं audit report कितने प्रकार की होती है और तुम्हारे syllabus में कौन-कौन सा है एक जो graph बनवा रखा था ना वहाँ से देखना disclaimer of opinion वगेरा लिखवा रखा था ना ओकी गुड़ गुड़ ठीक है ठीक है close the book तो सबसे पहले हम ज़रा types की बात करते हैं कि audit report के क्या-क्या प्रकार होते हैं audit report में जो सबसे पहला प्रकार होता है वो होता है final report सबसे normal, सबसे अच्छी खबर यह जो साल खतम होते ही एक auditor आता है, audit करता है और एक final report बना देता है उससे हम क्या कहते हैं audit की final report audit की final report के बारे में यह समझना कि यह auditor द्वारा company की पूरी जाच पढ़ताल होती है और यह एक individual, यह एक firm जहां तक यह आदार है, अच्छा है ठीक revision कर लेता है, अंतरिम report के बारे में यह पढ़ाया था मैंने की अगर company के पास over and above profits हो गए, और company चाहती है कि उन profits को हम अपने लोगों के साथ बाटे, तो वो bonus share के नाम पे, या extra dividend के नाम पे interim report को त्यार कर सकती है, partial report अगर company को कुछ चनिन्दा books of account के basis पे report जारी करती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, partial report, unmodified report, देखो, unmodified report का क्या आर्थ होता है, जब एक auditor जो है, company के सारे financial statements की, अच्छी तरह से जाच कर लेता है, और वो उस जाच से संतुष्ट हो जाता है कि company ने gap, IFRS, accounting standard, सारे ही criteria का अच्छे से ध्यान रखा है, मतलब उसकी knowledge में company ने कहीं कोई आपति जनक काम नहीं किया है, जिससे shareholders या investors पे बुरा प्रभाव पढ़ सकता है, तो इस report को हम कहते हैं, unmodified report, modified report के बारे में पढ़ाया था, मैंने, जैसे मैंने contingent asset और contingent liability का उदाहरण लिया था, मैंने कहा था कि हो सकता है, आने वाले समय में company को 2-3 करोड का liability pay off करना पड़े, जिसकी जानकारी, shareholder को नहीं है, तो ये footnote में लिख दिया, company ने अपना काम पूरा किया, मगर auditor का भी दायत्व हो जाता है, कि company का इस बात पे ध्यान attract करे, qualified report, ये modified report में थोड़ी बहुत problems थी, जो की एक technical measure के साथ सही की जा, मतलब company गलत नहीं है, बस information को दिखाने का तरीका नहीं सही था, मगर qualified report में तो company ने at a point of time एक समय पे auditor के साथ cooperate ही नहीं किया मतलब auditor मांगता रहेगा कि भी हमें purchase की सबसीडरी book दिखाई है, company भी ही नहीं, कई वो purchase manager के पास है, purchase manager दुबई में है, दुबई में वो बुर्ज खरीफा से कूद गया है, अब बचा नहीं वो sir, और purchase वाले book लेकर कूदा है, वो दुबई पुलिस के पास book उसकी जमा है, अब क्या करी जाए, तो यहाँ पे मांग लो, मैंने कूद आहरण दिया, तो अगर at a point of time auditor को लगा कि यह क्या, कोई suicide करेगा, तो तुम्हारा purchase book लेकर suicide करेगा, वो बोला कि purchase book लेकर नहीं कूदा है, उसके सारे पन्ने हवा में उड़ा के कूदा है, वो तो qualified report में, at a point of time, जहाँ पे company के managers ने, company के personal ने, auditor के साथ corporate नहीं किया है, वहाँ पे कुछ चीजों को auditor notify कर देता है, देखें, यह, यह situations को अगर हम छोड़ दें, तो financial report, PL, बिल्कुल सही है, मगर उन चीजों को छोड़के, अब मां लोगर यह चीजों बड़ी हुई, तो निवेशक तो निवेश नहीं करेगा, और सबसे भयंकर होता है, disclaimer of opinion, जिसको मैंने आपको समझाय था, auditor आया, auditing करने, auditor को एक कबोरी में आपने भरा, बांधा कमरे में फैंक दिया, क्या बोलेगा auditor, कहेगा हमें इस जिम्मदारी से मुक्त करो और एकाद 1%, 2% company में ऐसे auditor होते हैं, जो disclaimer बनाते हैं वो company वहीं तहस नहस हो जाती है कि मतलब अगर auditor ने disclaimer बना दिया, साफ-साफ audit certificate क्या होता है और एक important चीज़ है, the concept of true and fair देखो, true and fair कानून की नजर में एक कतल की सजा होती है क्या? नई 14 साल की जेल अगर आप अपना पक्ष ऐसे साबित कर सको तो आपको 14 साल की जेल होती है मगर वो पक्ष साबित करने में ही उमर गुजर जाती है एक provision है कानून का जो कहता है कि एक कतल पे अगर ये चीज़ आप proof कर देते हैं कि आपकी ही पूरी गलती, self defense की में यहाँ आप बात नी करें, self defense में तो कोई जेल नहीं अगर आप पे कोई हमला करने आरत आपने खुद की बचाव में किया तब नहीं मगर in general एक murder पे 14 साल की जेल है अब किनी किनी लोगों के लिए बड़ी गलत बात है कि आप उम्रिकाद दीजे, फांसी दीजे कि आप 14 साल वनवास कटवा रहे हैं कि भगवान राम की तरह उसको तो अच्छा कुछ लोगों की दृष्टी से ये ठीक है कि भई उस परसन का 14 साल जीवन के बरबाद हो गया अब वो बदल ही गया होगा या वो जी ही नहीं पाएगा Whatever True and Fair एक perception है ये concept जैसे मैंने बताया भी auditor, report और certificate का difference पढ़ोगे तो difference सबसे बड़ा क्या होता है कि auditor, report, auditor की viewpoint है viewpoint बोलने का मतलब ये है कि यहाँ पर auditor अपना राय रख रहा है आपके सामने अपनी परामर्ष, अपनी viewpoint, opinion रख रहा है तो it can be, you can either go with it or you may not go with it तो यहाँ पर true and fair भी एक viewpoint है जो एक इंसान की नजर में सही हो सकता है दूसरी इंसान के नजर में वो गलत हो सकता है यह audit report में हम कैसे करते देखो Companies Act 2013 की अगर हम बात करते हैं Section 129 के बारे में तो Section 129 के अनुसारी बहुत आवश्यक होता है बहुत important होता है कि हर company ने अपना balance sheet और profit and loss account हर साल का maintain करना है ठिक बात है अब यहाँ पे एक चीज को समझो 143 के अनुसार Section 143 के अनुसार क्या होता है कि यह जो आपने maintain किया हुआ है यह auditor द्वारा verified होना चाहिए अब जब हम आगे इसकी बात करते है Concept of True and Fair का मतलब यह है कि True और Fair बोलना जिसे Bima company की अगर हम बात करते है Insurance company की वो secret reserve रख सकते है कानुन के नजर में उनको secret reserve की अवशक्ता पढ़ सकती है मगर एक normal company secret reserve नहीं रख सकती है तो यह कानुन की दृष्टी code है कि bank है उसको SLR, CRR काफी सारी commitments meet करनी होती है और कुछ commitments केवल उसके और सरकार के बीच रहती है जिनका वो जिक्र नहीं कर सकती अपने balance sheet और PL पे तो true and fair केवल एक viewpoint है जैसे secret reserve banking company के लिए रखना true and fair है auditor certificate के बारे में register certificate क्या होता है यह बड़ी जिम्मेदारी होती है यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है और यह हर साल नहीं करने होती है मालो जिस साल एक example देरे में कब generally होता है जिस साल हमारी company के shares अब market में launch होने जा रहे हैं अब हम बाहर से लोगों को इन्वेस्टमेंट करने को बुलाने वाले हैं, अपनी फर्म में, तो वहाँ पे हमें एक auditor की certificate, auditor की certificate बाद ही हो जाती है auditor पे, मतलब auditor की वहाँ जिम्मेदारी बन जाती है, अगर auditor certificate में कुछ भी गलती पाई गई, तो auditor भाई साब को पकड़ा जाएगा, ठीक है, तो auditor certificate में आपने चार चीजें हैं, जिनके बेसिस पर बताना है, सबसे पहली बात है statutory report, Statutory शब्द का मतलब होता है वैधानिक, जब भी आप टोबैको वगेरा का कोई आड देखते होंगे, तो आँ लिखता है statutory warning, वैधानिक चेतावनी, तमबाकु खाना इसकिन के लिए काफी अच्छा होता है, Statutory report जैसे मैंने क्या बोला कि अब company ने इतना achievement कर लिया है कि company को IPO में आना है, अब भी देखो, ऐसे case में company को statutory report बनाना पड़े, इस statutory report बोलने का ये मतलब है कि company वैधानिक रूप से report बनाके देगी, वो इस provision से skip कर ही नहीं सकती, statutory report होगी, उसके बाद जो तूसरी बात मैंने बोली कि students ध्यान रखेगा prospectus, देखो prospectus लिखवाते समय दो बाते मैंने notes में हो जागर, कि पहला तो ये कि अगर कोई company दुबारा से अपने shares ला रही है, जो कि अभी किस चीज से हम relate कर सकते हैं, interim dividend से, हमने इतना profit कमाया कि हम interim dividend से कर सकते हैं, उसको relate, उसके लिए क्या prospectus जारी नाचेर, depend करता है, company को लगता है कि prospectus नहीं तो एक brochure, एक छोटा सा, prospectus का छोटा form advertising की तरफ है, या तो गर company को लगता है कि हम पुराने prospectus के basis पे ला सकते हैं, तो एक बार अपने prospectus को आपने register of company से approve कराना है, तभी लोग उसको सही मानेंगे, वरना च्छे महीने पहले तुमने IPO किया था, अच्छे profits होगे, तुम उसी prospectus को नए वालों पे चला रही हो, एक बार इस पे audit, sorry, ROC की हामी होनी चाहिए, उसके बाद for liquidation, मान लीजे ये आपके company की अंतिम audit है, इस audit के बाद company बंद होने वाली है, तो वहाँ पे बंद होने वाली है, कहीं अपना ऐसा तो नहीं है, कि कर्ददारों का पैसा ही नहीं चुकाना है उसे, तो इन चीजों को देखते हुए, इन चीजों से बचने के लिए, auditor को certificate देने से पहले ये ensure करना चाहिए, तो देखो यहाँ पे auditor की certificate की बड़ी आवशक्ता है, liquidation में क्या है, company बंद हो रही है, firm बंद हो रही है, तो थोड़ा बहुत अगत्मयाद होगा, dissolution of partnership में, एक realization account बनाते थे, उस realization account में, liability से asset को set off करते थे, यह होता था ना, हाँ, याद है, अब यह liabilities इतनी ही है, partners ने कुछ चुराई नहीं है, asset, यह कैसे उजागर होता है, auditor के certificate के थूँ, यह उजागर होता है, कि हाँ भई, asset 20 करोड के ही है, partners ने कोई asset नहीं चुराई, हमारे पास सारी संपत्ती 20 करोड की है, जितना liability है, उसी में से ले जाओ, जो ले जाना है, clear है, control regulation की बात कर रहे है, control, पहले तो यहाँ पर क्या भी पढ़ा है तुम्हें, liquidation, चारी point है इसमें, अभी, control regulation, देखो, control regulation का मतलब यह होता है, auditor को certificate देने से पहले, यह चीज़ ensure कर लेनी चाहिए, अगर तुम generally company का ही कर रहे होगे, तो Companies Act के provisions को maintain कर रही है कि नहीं, partnership firm के provisions को maintain कर रही है कि नहीं, इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, एक difference तो तुम लोग कर लोगे खुझ से, difference मैंने इसलिए हिंदी में लिखवा रखा है, अच्छा, auditor certificate का एक बार specimen मैं बना रही हूँ, देख लो, जरूर से उसको exam में बना के आना, you'll get good marks, ठीक है, चलो अब हम auditor certificate बनाते हैं,